हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको टाइमर कंट्रोल के वारे में बताने जा रहा हूं सीसाथ.net वेंडोस अप्रिकेशन में तो यहाँ पर टूल बॉक्स में जाते हैं यहाँ तो सबसे बादे मुझे दो बटन चाहिए अधैंगे, एक चला गया एक आउ यहां में दिखिये, दो बने आ गए उसके बाद यहां पर मुझे टू लैवल चाहिए यहां पर न Cameron हो गया, उसके बाद एक टाइमर कंट्रोल चाहिए, तो टाइमर कंट्रोल के लिए जाते है फिर यहां पे सर्च करते हैं, टाइमर, यहां पे दीकें, टाइमर है, इसको डबल क्लिक करते हैं, यहां पे दीकें, टाइमर कंट्रोल आगे हैं, अब क्या करना है, कि सबसे पहले बटन का जो नाम है, उसका हम चेंज करते हैं, टेक्स को, यहां पे हम स्टार्ट देते हैं, यह start हो गया, नाम खेंज हो गया, उसके बाद इसको हम text देते हैं and stop. उसके बाद button one भी click करते हैं, start हो गया, उसके बाद यहां पे हम लिखते हैं, timer one dot start method को call करेंगे. देखे, start हो गया, यह start method call हो गया, उसके बाद stop पे जाते हैं, फिर यहां पे timer one dot, यहां पे stop method को call करते हैं. उसके बाद अब यहां पे क्या करना है, timer control पे double click करते हैं, उसके बाद एक छड़ा से code लिख रहे हैं, यहां पे मुझे, level one रहे हैं, उसके बाद यहां पे take two, और उसके बाद यहां पे date time, date time, dot अभी count डाल देते हैं, now dot day, ठीक है, उसके बाद यहां पे plus, उसके बाद यहां पे double, उसके बाद यहां पे date time, now month, date time, now, उसके बाद यहां पे month, तो शके बाद यहां पे double, उसके बाद यहां पे space, फिर यहां पे date time, now यहां पे year, उसके बाद यहां पे year, तो सबसे बाद रहे हैं, जाएगा उसके बाद level 2 में डिस्प्ले कर रहा है तो यहाँ पर date time now उसके बाद do तो लॉन कमेंस्ट इसके बाद में दियाया है पर्बत आण टमनेंsprays बिल्च से बेरिख एल में पिकर first उसके वार यहां पी column, पिर यहां पे plus, उसके वार that time 9 millisecond, dot millisecond, तीक कोड हो गया है, यहां पे, किस तरह का error आ रहा है, तो यहां पे error message इसलिए display हो रहा है, कि यहां पे यहां पे यह देना था, ठीक है, यह method हो गया, तो इसके वारे में दिया गया, convert value into current date time, objects equivalent to time representation, यह string, यह भी string, और यह भी string value, यह, और print करेंगा चलिया, execute करके देख लेता है, यहां पे, अभी देखे, यह level 1 है, start पे click करते हैं, तो यह देखे, 7 for 2018, 17 for 2018, यह display हो रहा है, उसके वाद यहां देखे, 3 बज़रा, 20 मिनिट हो रहा है, उसके वाद यह और second है, यह mini second है, अगर हम stop पे click करेंगे, तो यह stop हो जाएगा, फिर यह start करेंगे, तो फिर यह start हो जाएगा, यह timer event के आए में, अगर यहां पे stop करते हैं, stop हो जाएगा, फिर हम पे start करते हैं, तो यह timer start हो जाएगा, और यह code यहां पे date time एक class है, ठीक है, नौıl मसा अभी का day, उसके वाद यह concatenate होगा, आइफेन यह अभी का मंद उसके यह इक एक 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 लिटाने टाम नाउ यह तो और यह जो है वो डिस्प्लेई होगा उसके वाद लेबर टू में यह जाएगा डिटाम नौ तो यह जो भी है वह current or convert the value of current date time ठीक है अभी जो current date time है it's equivalent to time string representation उसके बाद यहाँ पर column उसके बाद date time यहाँ पर millisecond यहाँ पर तो यहाँ पर 3 बच के 20 minute जो होड़ा है तेस मिनिट होड़ा है अभी चाविस मिनिट में चला गया उसके बाद वहाँ पर जो ही millisecond है वो count होड़ा है देखिए 3 है 24 है और यह second millisecond है तो यह timer control के वारे में सिसार.net Windows अप्रिकेशन में तो मैं सकरता है की वीडियो आपको अच्छा रहा होगा हो अगर आप कोई स्रेट वोट कोई कोशन है तो कमेंट कीजिए जो और रिक्राय करने तो आँच की वीडियो में वेलते ने वीडियों की टॉपिके साथ थैंक्यू